हाय फ्रेंड्स, हम बनाएँगे sewai custard. बहुत ही डिलीशियस recipe है। recipe शुरू करते हैं। recipe शुरू करने से पहले channel में नए हैं तो subscribe कर लेना। recipe अच्छी लगती है तो लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। ये 100 ग्राम के जितना सेवई ली हुई है, इसको हम रोस्ट कर लेते हैं। गैस ऑन करेंगे, पैन में वन टीस्पून घी डालेंगे। घी गर्म होने के बाद सेवई ऐड कर देते हैं। इसे लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। दो मिनट हाई फ्लेम में लगातार भूनने के बाद सेवई रोस्ट हो चुकी है। आप इसका कलर देख सकते हैं, चेंज हो गया है। तो हम थोड़े से यहाँ पर फ्रूट ऐड कर देते हैं। आप इन्हें वैसे भी ऐड कर सकते हैं, पर थोड़े से क्रंची हो जाएं तो लो फ्लेम में सेवई के साथ ही इन्हें रोस्ट कर लेते हैं। सेवई तैयार हो चुके हैं, इनको प्लेट में निकाल लेते हैं और custard बनाने के लिए गैस ऑन करके दूध को गर्म करने के लिए रख देते हैं। यहाँ पर पैकेट वाले दूध का इस्तेमाल नहीं किया है, नॉर्मली जो दूध वाले घर पर ला कर देते हैं वही दूध का मैंने इस्तेमाल किया है। ये आधा कप दूध रूम टेम्परेचर का अलग निकाल के रखा हुआ है। इसमें दो चम्मच हम custard पाउडर डाल देते हैं। custard पाउडर ऐड करने के बाद हमें अच्छे तरीके से घोल लेना है ताकि कोई लम्स ना रहे। और हाँ, गुनगुने या रूम टेम्परेचर के दूध का ही इस्तेमाल करना है, गर्म दूध का इस्तेमाल नहीं करना है। दूध हमारा पहले से ही गैस पे रखा हुआ गर्म हो रहा था, उबल रहा था, तो इसमें सेवई ऐड कर देते हैं। ये सेवई हमने घर पे ही तैयार किए हैं, आप मार्केट वाली सेवई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 100 ग्राम के जितना शुगर ऐड करेंगे, पर जो मीठा खाना चाहते हैं तो वो ज़्यादा भी शुगर ऐड कर सकते हैं। लगभग दो मिनट के बाद सेवई भी कुछ पक गई है और शुगर भी घुल गई है। हमने जो custard घोल के रखा था उसे थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और दूध को चलाते जाएंगे ताकि कोई लम्स ना पड़े। custard मिक्स होने के बाद गैस की फ्लेम हाई करेंगे तो कुछ ही देर बाद आप देखेंगे custard में उबाल आने लगा है और custard धीरे-धीरे करके थिक कंसिस्टेंसी में आने लगा है। आप देख सकते हैं sawai custard की कंसिस्टेंसी हमें किस प्रकार की रखनी है। सेवई दूध को ऑब्जर्व कर लेती है और custard भी थिक कंसिस्टेंसी में आ जाता है। तो हमें कुछ लिक्विड कंसिस्टेंसी ही रखना है ताकि ठंडा होने पे ये खाने लायक रहे, ज़्यादा थिक कंसिस्टेंसी में ना आए, यानी ये हलवा ना बने। आपको लौंग इलायची का टेस्ट पसंद है तो sawai custard में वो भी ऐड कर सकते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स अपने पसंद के यहाँ पर ऐड कर दीजिए।
आप एक से दो घंटे फ्रिज में सेट होने के लिए रख सकते हैं। ठंडा होने पर इसका टेस्ट और भी बढ़िया आता है। पर हम इसे फ्रिज के बाहर ही रखने वाले हैं क्योंकि बारिश का मौसम है, कुछ ठंडा है तो ये फ्रिज के बाहर भी अच्छे से सेट हो जाएगा। एक घंटे बाद आप इसकी थिकनेस कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। हम इसे सर्व कर लेते हैं। मेरे चैनल में फ्रूट custard की बहुत ही बढ़िया recipe अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हाँ, जल्दी से indian'skitchenqueen को टच कीजिए, न्यू न्यू recipe ट्राई कीजिए।